होम लोन बॉरोवर्स के लिए बहुत अच्छी ख़बर आने वाले वक्त में आप रेट कट देख सकते हैं और ये रेट कट दोस्तों पचास लाग के होम लोन पे जहां पर अगर समझें 9% की रेट चल रहे हैं अगर वो 0.5% से भी गिर जाती है मतलब लगबग 8.5% पर अगर मार्केट की बॉरोविंग्स सरकार की फिस्कल डेफिसिट की जो टार्गेट थी वो भी काफी हद तक वो अचीफ कर पा रहे हैं तो ये सब के चलते हम देखेंगा आने वाले वक्त में अच्छी रेट कट 0.5% तक का अनुमान है एक्सपर्स का की हो सकता है in the next two quarters and if that happens so what should be your preparation पहला आपको ये देखना है कि आपकी existing home loan की regime क्या है क्या वो BPLR में है या MCLR में है बेस प्राइम लेंडिक रेट में है या marginal cost lending rate में है अगर BPLR है MCLR है तो आपको उसको change करना होगा EBLR में external benchmark lending rate में है तो ऐसा करने से आप ये benefit ले सकते हैं बट ये housing finance company से लिया हुआ लोन या NBF से लिया हुआ लोन वो सारे borrowers या वो सारे customers इसका लाब नहीं ले सकते हैं ये सिर्फ bank से अगर समझे अगर आपकी लोन चल भी होम लोन चल लिया है तो आप उस case में ये benefit ले सकते हैं जितने भी government banks के loans है जिन्होंने भी government bank से loan लिया है तो नॉर्मली इनके तो BPLR और MCLRE रहते हैं तो यहां पर एक बहुत अच्छी scope है आपके लिए कि आप उसको EBLR में convert करें in case आपकी bank नहीं agree कर रही है तो आप उसको shift कर सकते हैं जहां पर भी आपका account है बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम खर्चे में आप अपना balance transfer BTM जिसको बोलते हैं आप कर सकते हैं so this would help you to enjoy the benefits because आने वाले वक्त में rate cut जब होते ही रहेंगे तो EBLR में जिन लोगों का loan है उस regime में तो straight आपको उसकी benefit मिल जाती है and then that would end up helping you save lot of money in your interest I hope ये information आपके लिए useful थाबित हुआ है हुआ है तो जरूर औरो को भी share कीजेगा और हमारे इस वीडियो को support कीजेगा Thank you so much for watching